नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार का अधिनियम 2005 के तहत यदि सूचना आयोग में भी मनमानी की जाती है, सूचना आयोग में सूचना आयुक्त और मुख्य सूचना आयुक्त भी ससमय सही वांछित सूचना उपलब्ध नहीं करवा सकते हैं, तो हमें इनके खिलाफ क्या करना चाहिए। क्योंकि हमारे कई भी साथी कॉल कर कमेंट्स कर मुझे बता रहे थे, सर मैंने आयोग में सुनवाई की, लेकिन मुझे सही से अपना पक्ष रखने का मौका नहीं दिया गया या मैंने अपना पक्ष रखा जिसमें लोक सूचना पदाधिकारी दोषी भी नज़र आए, लेकिन सूचना आयोग द्वारा उन पर कार्रवाई न कर किसी वरिष्ठ पदाधिकारी के संज्ञान में देने की बात कहकर बिना सूचना दिलाए भी वाद को समाप्त कर देते हैं। इस प्रकार सूचना आयोग की मनमानी कब तक चलेगी, इसलिए इस बारे में आज हम इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। हमारे बिहार के रजी हसन भाई हैं जो मुजफ्फरपुर ज़िले से हैं, और भी कई हमारे साथी हैं जिन्होंने मुझे वीडियो बनाकर इस पर अपने बारे में एक पक्ष रखने की बात कहे हैं। जिस प्रकार हम लोग इसके खिलाफ किस किस प्रकार शिकायत दर्ज कर सकते हैं या हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे के ग्रुप में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे इस तरह की हर वीडियो की जानकारी सभी को हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो हमारे रजी हसन भाई जो मुजफ्फरपुर ज़िले से हैं, वो दिव्यांग हैं और वो हज़ारों आरटीआई कर चुके हैं और दिव्यांग होते हुए भी वो भ्रष्टाचार के खिलाफ लगातार आरटीआई करते आ रहे हैं। मैं भी 2017 से लगातार आरटीआई करता आ रहा हूँ और इसमें कभी सफलता भी मिली मिली, लेकिन कुछ में सूचना आयोग द्वारा मनमानी भी किया जाता है। इसलिए इसके खिलाफ हम लोग अपने अपने सूचना आयोग में धरना प्रदर्शन कर सकते हैं। सभी अपने अपने राज्य के जितने भी आरटीआई कार्यकर्ता हैं, आवेदक हैं, एक सामूहिक रूप से एक मीडिया को सूचित कर मीडिया के माध्यम से इस बात को सरकार के पास पहुंचने का प्रयास अवश्य करेंगे, जिससे सूचना आयोग पर भी कुछ दबाव आवे और वो सूचना आयोग जो मनमानी करते हैं वहाँ उसमें थोड़ा सा सुधार आए और दोषी लोग सूचना पदाधिकारी पर सूचना आयोग के माध्यम से ही शीघ्र कार्रवाई करवाई जा सके। या हम लोग सूचना आयोग के खिलाफ मुख्य सूचना आयुक्त हो या सूचना आयुक्त हो, उनके आदेश के खिलाफ भी हम लोग हाई कोर्ट में एक रिट याचिका भी दायर कर सकते हैं। इसलिए हम लोगों को एकजुट होकर भ्रष्टाचार के खिलाफ अवश्य लड़ना पड़ेगा, क्योंकि पदाधिकारी एक दूसरे पदाधिकारी को बचाने का ही काम किया करते हैं। मैंने भी कई ऐसे आदेश राज्य मुख्य सूचना आयुक्त नरेंद्र कुमार सिन्हा का कई आदेश मुझे प्राप्त हुआ है, जिसमें एक वाद संख्या मैं बता रहा हूँ आपको, एल ए दो सौ एक अब्लिक दो हज़ार इक्कीस वाद संख्या है, जो संतोष कुमार पांडे बनाम जिला पदाधिकारी रोहतास अपीली पदाधिकारी हैं और लोक सूचना पदाधिकारी विशेष कार्य पदाधिकारी रोहतास हैं। इसमें संतोष कुमार पांडे के द्वारा सूचना मांग की गई, जिसमें द्वितीय अपील भी दायर किया गया और उसमें सुनवाई हुई। द्वितीय अपील में इन्होंने आपत्ति भी लगाई थी, लेकिन इनके आपत्ति के बावजूद भी दोषी लोक सूचना पदाधिकारी पर आयोग द्वारा डायरेक्ट कार्रवाई नहीं की गई, जबकि आयोग के द्वारा भी लिखी गई है आदेश में कि अब तक कोई सूचना प्रदान की हुई प्रतीत नहीं होती है और एक वर्ष नौ माह का विलंब भी हो चुका है। जब यह स्पष्ट हो चुका है कि लोक सूचना पदाधिकारी दोषी हैं तो उन्हें आयोग के द्वारा शीघ्र ही उस पर आर्थिक दंड लगाना चाहिए बीस एक के तहत और धारा बीस दो तक विभागीय कार्रवाई की भी अनुशंसा कर देनी चाहिए थी। लेकिन मुख्य सूचना आयुक्त बिहार के द्वारा इस आदेश की प्रति जिला पदाधिकारी के संज्ञान में देने की बात कहकर बिना सूचना दिलवाए वाद को समाप्त कर दिया गया है। इस तरह कुछ न कुछ आयोग की मनमानी जरूर नज़र आ रही है। इसलिए हम सभी आवेदक को एकजुट होकर इनके खिलाफ धरना प्रदर्शन करें तथा जो सक्षम है, जो कुछ लड़ सकते हैं, कुछ आसानी से जा सकते हैं, वो अपने किसी विद्वान अधिवक्ता के माध्यम से एक रिट याचिका अवश्य दायर करें। मैं भी यह सोच रहा हूँ कि एक रिट याचिका दायर अवश्य करना चाहिए, जिससे सूचना आयोग की मनमानी पर कुछ रोक लग सके। इसलिए जो इस से सहमत हैं वो हमें कमेंट कर अवश्य बताएंगे तथा इसे इतना अधिक शेयर करेंगे जिससे इस यह वीडियो हमारी सरकार के पास पहुंची, हमारे गवर्नर साहब के पास पहुंच जाए, क्योंकि गवर्नर साहब के समक्ष ही सूचना आयुक्त और मुख्य सूचना आयुक्त द्वारा शपथ ग्रहण में किया जाता है, कहा जाता है कि मैं अपने इस पद का दुरुपयोग नहीं करूंगा, मैं अपने नज़र से सही ढंग से न्याय देने का प्रयास करूंगा तथा कोई भेदभाव नहीं करूंगा। लेकिन वह शपथ ग्रहण तक ही रह जाता है। कई आवेदक के द्वारा मुझे कॉल कर यह बताया जाता है, सर मेरी सुनवाई ठीक से नहीं हो पाई, उन्होंने मेरी पूरी बात को नहीं रखी या मेरे आपत्ति आवेदन पर ध्यान नहीं दिया गया। यह हमारे बिहार राज्य की ही बात नहीं है, मुझे यूपी से भी कॉल आया, मुझे राजस्थान से भी कॉल आया, कुछ कमेंट्स भी आए कि यह सब केवल किताबों में कानून बनकर रह गया है। लेकिन हम आप लोगों से निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ, कानून तो सचमुच किताबों में है, लेकिन उसका पालन हम जनता को ही करवाना पड़ेगा, उस पर दबाव देना पड़ेगा। हम जनता जिस दिन जागरूक हो जाएंगे तो कोई भी पदाधिकारी हो या कोई भी आयोग हो या कोई भी कोर्ट हो, उनको कानून के तहत ही कोई भी आदेश पारित करना पड़ेगा। इसलिए हम सभी जनता को जागरूक होने की ज़रूरत है और भ्रष्टाचार के खिलाफ एकजुट होकर लड़ने की ज़रूरत है। आशा है आप लोग हमें भी साथ देंगे तथा इस चैनल को सपोर्ट कर सब्सक्राइब अवश्य करेंगे। जय हिंद।